अस्सलाम वालेकुम welcome to MUJIBAS KITCHEN। आज हम हमारे बर्तन कैसा इजी से हम वॉश करेंगे बोल के बताने जा रही हूँ। आप कभी कभी तबीयत ठीक नहीं रहता है हमको, कभी कभी डिश वॉशर भी आपको ख़राब हुआ तो हम इजी मेथड पे कैसा वॉश करना बोल के बताने जा रही हूँ। ये हम इसी तरह हम नाश्ता नहीं तो दोपहर में खाए हुए बर्तन को इसी तरह एक टब में, नहीं तो आप बड़े बकेट में डाल रहे तो आपको बहुत सारे बर्तन आ जाता है। इसी पे पानी फुल रहना चाहिए, फुल रख के हम डिश वॉशर नहीं तो आप किसी तरह का भी डिश वॉशर इसी पे थोड़ा ज़्यादा डाल लेना है। डाल के आपको एक बीस मिनट नहीं तो आधा घंटे के लिए छोड़ के आप दूसरे काम कर सकते। इसी तरह देख के एक एक बर्तन हम जोड़ लेना है। हमको पानी टब में फुल रहना चाहिए, मैं थोड़ा कम रख ली हूँ। जब बहुत सारे बर्तन आपको आ जाता है। आपको मेरे वीडियोस अच्छा लगा तो आप लाइक करके शेयर करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब सब्सक्राइब करिए, बेल बटन को प्रेस करिए। देखिए इसी तरह हम एक एक बर्तन बोल के जोड़ लेना है। जोड़ के इसी को हम एक आधा घंटा के लिए नहीं तो बीस मिनट के लिए हम छोड़ देना है। छोड़ के बाद में हम इसी को हम हमारा नल में पानी छोड़ के हम वॉश कर लेना है। देखिए अब कितना अच्छा सा क्लीन हो गया बोल के। इसी तरह हम एक एक बर्तन भी नल में आकर वॉश कर लेना है। आपको चंद बर्तन में थोड़ा सा कुछ कुछ चावल कुछ सालन लगा हुआ है तो उसी को थोड़ा सा आप आपके स्कॉच ब्राइट कुछ भी रखिए, थोड़ा सा आप आकर उसी पे रगड़ के आप वॉश कर सकते। देखिए इसी तरह हम इजी से इजी मेथड पे हम बर्तनों को जल्दी से वॉश करके हमारा काम को आसान हो जाता है। आप पानी में हाथ भी ज़्यादा देर डालने का ज़रूरत नहीं होता है। बाद में ये पानी को हम वेस्ट नहीं करना है। हमारे पास दूसरा सालन बना हुआ बर्तन कुकर वैसा कुछ है तो उसी पे डाल के हम वॉश कर लेना है। अब देखिए स्पून वगैरह सब कुछ मैं वॉश कर ली हूँ और बचा हुआ पानी को हम कुकर में इसी तरह बर्तन पे हम डाल के रख के बाद में वॉश कर लेना है। Bye bye.